हम बात करेंगे ChatGPT की। ChatGPT एक ओपन एआई टूल है, इसकी हेल्प से हम लोग कंटेंट को सर्च कर सकते हैं। ठीक है, पहले हम लोग ChatGPT का डेमो मैं दिखा देता हूं, उसके बाद हम लोग देखेंगे कि ChatGPT की हेल्प से है, ChatGPT को हम लोग किस तरीके से Drupal में इंप्लीमेंट कर सकते हैं, क्योंकि हमारे पास Drupal में इसका एक कंट्रीब्यूटेड मॉड्यूल है। और ये मॉड्यूल का जो यूआरएल है वो आप देख रहे हैं, यहाँ पे project ChatGPT underscore plugin नाम से हमारे पास एक मॉड्यूल है और इस मॉड्यूल की हेल्प से हम लोग इस टूल को हमारी Drupal साइट के अंदर इंप्लीमेंट कर सकते हैं। तो पहले मैं ChatGPT का डेमो दे देता हूँ। ChatGPT इस तरह का कुछ एक इंटरफेस होता है, जैसे ही आप chat dot open A I dot com पे जाओगे, इस यूआरएल पे जाओगे, लॉगिन करोगे तो यहाँ पर कुछ इस तरीके का इंटरफेस आता है। यहाँ पर एक टेक्स्ट बॉक्स आता है और यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल दिए हैं। जैसे अगर आपको कोई भी कंटेंट यहाँ पे सर्च करना है, जैसे सर्च करना है यहाँ पर how do I make an HTTP request in JavaScript, मैंने इस पे क्लिक किया और यहाँ पर आप यहाँ कुछ डायरेक्ट टाइप भी कर सकते हैं, इस टेक्स्ट बॉक्स में कुछ टाइप भी कर सकते हैं। तो देखिए जैसे ही मैंने टाइप किया, अभी इसने क्या किया, कंटेंट को जनरेट करना स्टार्ट कर दिया और यहाँ पर इसने हमको इस एक आर्टिकल इसने हमको लिख के दे दिया कि किस तरीके से हम लोग HTTP request JavaScript के अंदर कर सकते हैं। इसका इसने हमको एग्जाम्पल भी दिया है और ये पूरा डिस्क्रिप्शन और पूरा कोड हमको यहाँ पर दे देगा बना के कि किस तरीके से हम लोग इसको कर सकते हैं। तो अभी सेम यही फंक्शनैलिटी अगर मुझे मेरे Drupal वेबसाइट के अंदर एपीआई के थ्रू अगर मुझे इसको इंप्लीमेंट करना है तो मैं इसको एपीआई के थ्रू इंप्लीमेंट कैसे कर सकता हूं मेरी Drupal की वेबसाइट में। तो इसके लिए मेरे पास में एक मॉड्यूल है। देखिए ये इसने पूरा आर्टिकल यहाँ पे मेरे को जनरेट करके दे दिया है। अब इस कंटेंट को मैं कॉपी करके यूज कर सकता हूं कहीं पे। तो इस तरीके से जो कंटेंट जनरेट करने वाला फीचर है वो अगर मेरे को इंप्लीमेंट करना है ChatGPT के माध्यम से मेरी Drupal की साइट में, तो मैं किस तरीके से कर सकता हूं। तो मैं यहाँ पर जाऊंगा, ये एक मॉड्यूल है ChatGPT कंटेंट असिस्टेंट करके मॉड्यूल है, ChatGPT का एक प्लगइन बनाया है। ये जो मॉड्यूल देता है वो तीन तरह की फैसिलिटी देता है, act and content generator, act and content translator और act and content assistant tool like creating image from text, एक SEO keyword from content ETC। ये तीन जो है वो फीचर हमको ये प्रोवाइड करता है। इस मॉड्यूल का जो इंस्टॉलेशन है उसको करने के लिए आप यहाँ से इसको कॉपी कीजिए। ये Drupal 9 और Drupal 10 दोनों के लिए अवेलेबल है। और यहाँ पर बस इस तरीके से कंपोजर से मैंने इसको इंस्टॉल कर लिया, तो कंपोजर से ये जो मॉड्यूल है वो यहाँ पर मेरा इंस्टॉल हो गया है। मॉड्यूल इंस्टॉल हो जाने के बाद में आ, मैं क्या करूंगा, यहाँ पर इस मॉड्यूल को मैं एक्सटेंड में जाऊंगा और एक्सटेंड में जाने के बाद में एक्सटेंड में जाके इस मॉड्यूल को मुझे इनेबल करना है। तो मैं जैसे ही एक्सटेंड में जाके सर्च करूंगा ChatGPT plugin, तो ये मॉड्यूल मेरे को मिल जाएगा और मेरे को फिर उस मॉड्यूल को यहाँ पर यहाँ पर उस मॉड्यूल को मुझे कर लेना है, इनेबल कर लेना है, इंस्टॉल कर लेना है, ठीक है। उसके बाद में क्या होगा कि इस मॉड्यूल में जैसे ही मैं कुछ कॉन्फ़िगरेशन पेज ओपन करूंगा ना इस मॉड्यूल का, अब इस मॉड्यूल की कॉन्फ़िगरेशन कैसे ओपन होगी, तो अगर आप यहाँ पर कॉन्फ़िगरेशन में जाओगे तो यहाँ पर ओपन एआई की सेटिंग मिल जाएगी और उस सेटिंग पेज के ऊपर आप जैसे ही क्लिक करोगे तो होम एडमिनिस्ट्रेटर कॉन्फ़िगरेशन वाला पेज खुल जाएगा, ये वाला पेज यहाँ पर खुल जाएगा। इस वाले पेज में हमको क्या, ये वाला जो पेज है यहाँ पर मुझे क्या करना है कि कुछ कीज यहाँ पर ये देखिए की है और इस की को मेरे को यूज करना होता है, तो ये की को जनरेट करना पड़ेगा पहले मेरे को और इस की को फिर यहाँ पर एज ए टोकन मेरे को यहाँ पर यूज करना पड़ेगा। तो अभी ये कॉन्फ़िगरेशन पेज है, लेकिन इसका जो रीड मी फाइल है पहले मैं बता के रीड मी फाइल ओपन करके, ये मैंने इसका रीड मी डॉक्यूमेंट ओपन कर लिखा है। यहाँ पर पूरे स्टेप्स दिए हैं कि नेविगेट टू एडमिनिस्ट्रेटर, एक्सटेंड और इनेबल दिस मॉड्यूल। हम लोगों ने इस मॉड्यूल को इनेबल कर लिया है। इनेबल करने के बाद सिस्टम कहता है कि navigate to administrator and configuration, configuration में जाके open API setting page open करना है। तो ये वाला पेज जो है open API setting page open हो गया है। उसके बाद सिस्टम कहता है कि select the, select the GPT module you want to leverage on your application. तो यहाँ पर आपको ये सेलेक्ट करना है जीपीटी थ्री, यहाँ पर दो है जीपीटी थ्री और थ्री पॉइंट फाइव, तो मैंने यहाँ पर जीपीटी थ्री को सेलेक्ट किया है। जैसे ही आप जीपीटी थ्री सेलेक्ट करेंगे तो ये जो एंड पॉइंट है ये ऑटोमेटिक यहाँ पर आ जाएगा, ये एंड पॉइंट ऑटोमेटिक आ जाएगा। यहाँ पर आपको ये एक वेबसाइट दी है, इस वेबसाइट से एक पॉपअप का टाइप हमको उठाना है, जैसे कि मैंने यहाँ पर ये उठा, यहाँ पर आप देखोगे ChatGPT थ्री में इतने सारे पॉपअप लेवल है, इसमें से एक लेवल मैंने उठा के यहाँ पर यूज किया है। उसके बाद में ये यूआरएल हमको रखना है, ये यूआरएल भी हमको यहाँ से मिल जाएगा, ये वाला यूआरएल जो है वो आपको यहाँ से मिल जाएगा। तो इस यूआरएल को मैंने यहाँ पे रख दिया है और ये की जो है वो हमको जनरेट करनी है। तो की कहाँ से जनरेट कर सकते हैं हम लोग, तो यहाँ पर हम लोगों को इस यूआरएल पे जाके साइन अप करके की जनरेट करनी है। तो आप जैसे ही इस यूआरएल पे जाओगे और लॉग इन करोगे, वहां पे जनरेट की का ऑप्शन आ जाएगा। उस जनरेट की के ऑप्शन से की को कॉपी करनी है और उस की को यहाँ पर जाकर पेस्ट कर देना और यहाँ पे 500 टोकन की लिमिट करके और यहाँ पे सेव कर देना। ये इसकी कॉन्फ़िगरेशन कंप्लीट हो गई है। और ये कॉन्फ़िगरेशन कहाँ से होगी, आप कॉन्फ़िगरेशन में जाओगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा और वो ऑप्शन जो है यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिखेगा और वो ऑप्शन जो है वो यहाँ पर आपको मिलेगा। आ, यहाँ पर ये ओपन एआई एपीआई सेटिंग्स, इस ऑप्शन को आप क्लिक करोगे तो ये पेज खुल जाएगा यहाँ पर, ठीक है। ये हो गया इतना काम। अब मुझे क्या करना है कि ये मैंने कॉन्फ़िगरेशन कर दिया। अब इसका डेमो देखिए कि Drupal के अंदर किस तरीके से वर्क करता है। तो जैसे ही अगर आप किसी भी नोड को एडिट करेंगे तो यहाँ पे एक ऑप्शन आ जाएगा टाइटल फील्ड के एकदम नीचे की ChatGPT ChatGPT content search. तो मैंने इसको कॉपी किया और मैं क्या करता हूँ यहाँ से इसको कॉपी कर लेता हूँ। तो मैंने इसको यहाँ से कॉपी कर लिया और यहाँ पर आप देखोगे तो एक पॉपअप बॉक्स ओपन होगा और उस पॉपअप बॉक्स में मुझे क्या करना है, यहाँ पर आप देखोगे तो एक पॉपअप बॉक्स ओपन होगा और उस पॉपअप बॉक्स के अंदर मेरे को ये सर्च करना है। तो मैंने पॉपअप बॉक्स के अंदर लिख दिया how to make an HTTP request in JavaScript और सर्च बटन पे क्लिक कर दिया। अब आप देखोगे कि यहाँ पर ये जो है वो इस कंटेंट से रिलेटेड डेटा को सर्च करके लेके आएगा ये जो टूल है, और हमको वो कंटेंट जो है वो यहाँ पर दिखाई देगा। तो अभी ये प्रोसेसिंग में है, ये प्रोसेस हो रहा है। तब तक हम एक चीज और देखते हैं, ये तो हम लोगों ने कॉन्फ़िगरेशन इस टूल की देख ली है। अब हम अगर मान लो यहाँ पे कॉन्फ़िगरेशन, हम लोग कंटेंट पेज पे अगर जाते हैं, देखिए यहाँ पे इसने HTTP रिक्वेस्ट से लेके रिलेटेड डेटा को सर्च कर दिया। You can make a HTTP request in JavaScript using XML HTTP request object, और यहाँ पर उसने हमको इसका एग्जाम्पल भी दे दिया है। तो ये जो कंटेंट की लेंथ है वो हम लोग सेट कर सकते हैं कॉन्फ़िगरेशन के अकॉर्डिंग। तो यहाँ पर हम लोगों ने कंटेंट को सर्च किया, ठीक है। ये तो एडिट पे था। अगर आप कंटेंट वाले सेक्शन में जाओगे, कंटेंट वाला सेक्शन कौन सा है, ये कंटेंट वाला सेक्शन है। आप कंटेंट पेज पे जाओगे तो यहाँ पे आपको ये ऑप्शन मिलेगा open, open AI content assistant tool. इसमें जाके अगर आप यहाँ पर इमेज जनरेट करना चाहो, जैसे मैंने यहाँ पर दो इमेज जनरेट किए, यहाँ पर मैंने, यहाँ पर आप देखिए यहाँ पर हम लोगों ने इमेज जनरेट की है, तो अभी ये इमेज भी जनरेट हो रही है और कंटेंट भी जनरेट हो रहा है। यहाँ पर ये दोबारा से जनरेट की मैंने इमेज, यहाँ पे Drupal से रिलेटेड इमेज को जनरेट किया, generate image from text using this, ठीक है। तो अभी यहाँ पर आप देखोगे कि इमेज जो है वो जनरेट हो रही है। उसके बाद दूसरा जो ऑप्शन यहाँ होता है वो ये होता है कि हम लोगों ने देखिए यहाँ पे दो इमेज जनरेट हो गई है और ये हम लोग क्लिक करेंगे तो ये देखिए Drupal की इमेज यहाँ पर जो है वो इसने जनरेट करके दे दी यहाँ पर, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोग इमेज जनरेट कर सकते हैं। और आर्टिकल, क्रिएट आर्टिकल यूजिंग, तो आर्टिकल अगर मुझे क्रिएट करना है तो जैसे मैंने यहाँ पे Drupal 10 लिखा तो Drupal 10 पे मैं आर्टिकल और वर्ड की लिमिट जिसे मैं 300 दे देता हूँ और यहाँ पर जनरेट ए रिक्वेस्टेड कंटेंट। हालांकि ये फीचर आप यहाँ पर एडिट कंटेंट में जाओगे यहाँ पर ज्यादा हेल्पफुल होगा, तो एडिट कंटेंट से भी हम लोग आर्टिकल जनरेट कर सकते हैं।
और इस वाले टूल से हम लोग तीनों चीज कर सकते हैं। अगर मेरे को इमेज चाहिए तो मैं यहाँ पर इमेज सेलेक्ट करूंगा, फिर generate SEO keyword from text content, तो मैं इसको भी टेक्स्ट कंटेंट एसईओ कीवर्ड को भी यहाँ पे जनरेट कर सकता हूँ। ठीक है, तो अभी हम लोगों ने क्या किया, ये आर्टिकल यहाँ पे जनरेट हो रहा है। एक बार आर्टिकल जनरेट हो जाए उसके बाद में हम लोग देखेंगे इसको जनरेट करना। हालांकि ये आर्टिकल जनरेट, देखिए यहाँ पर ही देखिए, your article has been generated successfully, please visit the content listing page. अब ये कंटेंट लिस्टिंग पेज पे मैं जाऊंगा ना, तो कंटेंट लिस्टिंग पेज पे इसने मुझे आर्टिकल बना के दे दिया Drupal के ऊपर। तो मैं यहाँ पर कंटेंट लिस्टिंग पेज में जाऊंगा तो मुझे आर्टिकल मिल जाएगा। तो इस तरीके से मैंने कंटेंट जनरेट करवाया, मैंने इमेजेस जनरेट करवाई। अब अगर मैं यहाँ चाहता हूं तो मैं एक एसईओ कीवर्ड से रिलेटेड और सर्च करता हूं, तो मैंने यहाँ पर generate SEO keyword from text content ये सर्च किया। अभी देखते हैं इसका क्या रिजल्ट आता है, क्योंकि इसको मैंने कॉन्फ़िग नहीं किया है, अभी कॉन्फ़िग नहीं किया है, लेकिन यहाँ पर हमको इससे रिलेटेड कुछ ना कुछ रिजल्ट मिल जाएगा जहां तक मुझे लग रहा है। देखिए यहाँ पर इसने जो generate SEO keyword from text content और इसने हमको जो कीवर्ड है वो यहाँ पर सर्च करके दे दिए हैं। एसईओ के लिए जो कीवर्ड है वो सर्च करके दे दिए हैं। तो आप अपनी जो एप्लीकेशन है उसके अंदर आप इस टूल को इंटीग्रेट कर सकते हैं। ChatGPT, हालांकि ChatGPT में हम लोग कॉपी पेस्ट करके भी यहाँ से कंटेंट ला सकते हैं, लेकिन ये टूल जो है आपकी एप्लीकेशन के अंदर इंटीग्रेट हो जाएगा इस एपीआई के थ्रू, और यहाँ से आप इमेज जनरेट कर सकते हैं, एसईओ कीवर्ड जनरेट कर सकते हैं और आर्टिकल भी जनरेट कर सकते हैं। ठीक है, अभी जो आर्टिकल मैंने जनरेट किया था अब उसमें मैं जाऊंगा तो देखिए Drupal 10 के ऊपर इसने मुझे आर्टिकल लिख के दिया है, लेकिन इसके लिए हमको की जनरेट करनी पड़ेगी। सबसे पहले ये जो, आ, इन, ये जो इंस्टॉलेशन प्रोसेस है ये हमको पूरा करना पड़ेगा। तो अभी यहाँ पर मैं क्लिक करूंगा तो यहाँ पर जैसे ही मैंने क्लिक किया तो यहाँ पर जो है मेरे को आर्टिकल मिल जाएगा। ये आर्टिकल जनरेट करके दिया इसने मुझे Drupal 10 के ऊपर। ठीक है, तो इस तरीके से हम लोग इस टूल का यूज कर सकते हैं Drupal के साथ। और ये जो मॉड्यूल है ये बग फ्री मॉड्यूल है, अभी तो बग नहीं है इसमें ज्यादा, और ये तीन तरह के फीचर प्रोवाइड करता है। और ये जो मॉड्यूल है 72 साइट पे चल ही रहा है और सपोर्टिंग ऑर्गेनाइजेशन इन्फोसिस है जो इस मॉड्यूल को मेंटेन कर रहा है। यहाँ पर यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं कि इसने Drupal पे हमको इतना बड़ा आर्टिकल लिख के दे दिया है यहाँ पर।